हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ से chapter number six lines and angles से लिया गया है। ये क्वेश्चन एक्सरसाइज 6.1 का क्वेश्चन नंबर फोर है। तो इस वीडियो में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आप बस वीडियो को ध्यान से देखिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में राइट कर सकते हैं। अगर आप मेरे और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में Playlist में मैंने लिंक दे दिया है, आप वहां से जाकर के वीडियोज को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं इस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है। Question number four, in figure 6.16 if x plus y is equal to w plus z then prove that AOB is a line. देखो ये हमारा फिगर है 6.16, इसमें हमारे पास देखो AOB एक सीधी लाइन है, ये x, ये y, ये w और ये z। तो यहाँ पर x प्लस वाई यानी कि इसका और इसका सम इक्वल है इसके और इसके सम के। तो हमें बस ये बताना है कि AOB एक लाइन है, बस हमें यही बताना है कि AOB एक लाइन है, ठीक है। तो देखते हैं कैसे करेंगे सोल्यूशन। अच्छा देखो, आपको मैं एक चीज बता दूं, किसी भी पॉइंट पर आप कितने भी एंगल क्यों ना बना लो, उन सभी एंगल्स का सम कितना होगा 360 डिग्री। उन सभी एंगल्स का सम कितना होगा 360 डिग्री। तो यहाँ पर एक पॉइंट है O और इस पर फोर एंगल बन रहे हैं X, Y, W, Z। तो इन सब का सम कितना हो जाएगा 360। तो यहाँ पर लिखेंगे as we have x plus y plus w plus z is equal to 360 degree, ठीक। अब ये हमारे पास कितना है 360 डिग्री, मान लेते हैं इसे इक्वेशन वन, ठीक है। लेकिन आप ध्यान से देखो क्वेश्चन में बोला है कि x plus y is equal to w plus z, तो चाहे तो आप इन दोनों को ऐसे ब्रैकेट में कर दो। अब इसको हम रिप्लेस कर सकते हैं इससे या फिर इसको रिप्लेस कर सकते हैं इससे। तो मैं इसको रिप्लेस करता हूं, तो फर्दर मैं राइट कर दूंगा x plus y प्लस, जहां पर w plus z है, w plus z is equal to x plus y, तो मैं x plus y रख देता हूं, x plus y is equal to 360 degree, ठीक। अब ये भी x प्लस वाई हो गया, ये भी x प्लस वाई हो गया, तो ये दोनों हो जाएंगे 2x प्लस वाई, कितने हो जाएंगे 2x plus y is equal to 360 degree. ये 2 इंटू में है, इधर जाके डिवाइड में हो जाएगा 360 डिग्री डिवाइड बाई 2, यहाँ पर हो जाएगा x प्लस वाई। तो जब डिवाइड करेंगे तब देखो क्या होगा, टू वन जा टू, टू एटीन जा थर्टी सिक्स, तो यहाँ आ जाएगा 180 डिग्री। कितना आ जाएगा 180 डिग्री, यानी कि यहाँ पर हम लिख सकते हैं 180 डिग्री, ठीक। ये मान लीजिए आपका इक्वेशन नंबर सेकंड हो गया।
अब एक बात बताओ, चाहे कितने भी एंगल हो, अगर उनका सम 180 डिग्री हो रहा है तो हो सकता है कि वो एंगल किस पर हो, एक सीधी लाइन पर हो। क्या हो सकता है, वे एंगल्स एक सीधी लाइन पर हो। अब एक बात और मैं दिखाता हूं आपको, जैसे कि ये जो x है वो यहाँ पर है और जो y है वो यहाँ पर है, और इनके बीच में एक रे है OC, और ये OC जो है AB लाइन पर स्टैंड कर रहा है, ठीक है। तो ये कैसे बन रहे हैं, एक लीनियर पेयर एंगल बन रहे हैं। कैसे बन रहे हैं, एक लीनियर पेयर एंगल। तो यहाँ पर लिखेंगे, तो यहाँ पर लिखेंगे since angles x and y lies between ray OC on line AB, therefore by using equation second we can say AOB is a line. Okay, और ये हमारा प्रूव हो गया। आप यहाँ पर लिख सकते हो hence proved, hence proved. Okay, तो ये हमारे यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर होगा। आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।